ऐसी पड़ी बेरोजगारी की मार, पाई पाई कमाने को गरीब बेकरार। नमस्कार, स्वागत है आपका The News15 में और मैं हूं आपके साथ स्वाति तिवारी। देश में एक बार फिर बेरोजगारी का दर बढ़कर सामने आया है। आर्थिक शोध संस्थान सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकनॉमी यानी सीएमआईई के आंकड़ों के मुताबिक बेरोजगारी दर जून में बढ़कर 7.8% पर पहुंच गया है। आंकड़ों की माने तो जून महीने में ग्रामीण क्षेत्रों के रोजगार में कमी आने से बेरोजगारी दर बढ़कर आठ दशमलव शून्य तीन फीसदी तक पहुंचा, जो कि मई महीने में सात दशमलव तीन प्रतिशत पर था। वहीं अगर हम शहरी क्षेत्रों के आंकड़ों पर नजर डालें तो यहाँ स्थिति थोड़ी सी बेहतर दिखती है। यहाँ बेरोजगारी दर जून महीने में सात दशमलव तीन प्रतिशत दर्ज किया गया, जबकि मई महीने में ये सात दशमलव एक दो प्रतिशत था। दरअसल पिछले महीने कृषि क्षेत्र में एक दशमलव तीन करोड़ लोगों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा था, जिस कारण बेरोजगारी दर और ज्यादा बढ़ गया, क्योंकि गांवों में कृषि क्षेत्र में गतिविधियां सुस्त हो गई हैं। लेकिन जुलाई महीने में बुआई शुरू होने के साथ इसमें थोड़ा सुधार आ सकता है। सीएमआईई के मुताबिक बिना किसी लॉकडाउन वाले महीनों के दौरान रोजगार में ये अब तक की सबसे बड़ी गिरावट है। वहीं सीएमआई के निदेशक का ये भी कहना है कि जुलाई में इसके उलट होने की सबसे अधिक संभावना है, क्योंकि इस समय बुआई शुरू हो जाती है। साथ ही उन्होंने कहा कि महत्वपूर्ण महीने में एक दशमलव तीन करोड़ रोजगार घटे, लेकिन बेरोजगारी में केवल तीस लाख का इजाफा हुआ। वहीं सीएमआईई के प्रबंधक निदेशक महेश व्यास ने कहा कि अन्य कामगार श्रमिक बाजार से बाहर हुए हैं, जिसके चलते कार्यबल में एक करोड़ की कमी आई है। उन्होंने कहा कि ये कमी मुख्य रूप से असंगठित क्षेत्रों में हुई है और साथ ही काफी हद तक ये श्रमिकों के पलायन का मामला है, ना कि आर्थिक नरमी का। व्यास ने कहा, ये चिंताजनक है कि इतनी बड़ी संख्या में कामगारों पर मानसून का असर पड़ा है। साथ ही उन्होंने कहा कि दूसरा चिंताजनक आंकड़ा जून दो हज़ार बाईस में वेतन भोगी कर्मचारियों की पच्चीस लाख नौकरियों के घटने का है। जून में वेतन भोगी नौकरियों में कमी को लेकर भी चिंता बढ़ी है। सरकार ने सशस्त्र बलों की मांग को कम कर दिया है और निजी जून में वेतनभोगी नौकरियों में कमी को लेकर भी चिंता बढ़ी है। सरकार ने सशस्त्र बलों की मांग को कम कर दिया और निजी इक्विटी वित्त पोषित नौकरियों में अवसर भी कम होने लगे। केवल अच्छे मानसून से ये नौकरियां नहीं बच सकती। अर्थव्यवस्था को इस तरह की नौकरियों को बचाने और उत्पन्न करने के लिए निकट भविष्य में तेज गति से वृद्धि की जरूरत है। साथ ही जैसा कि हमने बताया कि पच्चीस लाख वेतन भोगी नौकरियां जा चुकी हैं। उन्हीं आंकड़ों के अनुसार हरियाणा में बेरोजगारी सबसे उच्चतम तीस दशमलव छह फीसदी, राजस्थान में उनतीस दशमलव आठ फीसदी, असम और जम्मू कश्मीर में सत्रह दशमलव दो फीसदी और बिहार में सबसे कम चौदह फीसदी रही है।
तो जिस हिसाब से महंगाई और बेरोजगारी के दर बढ़ रहे हैं, ऐसे में सरकार को ठोस और प्रभावी कदम उठाने की सख्त से सख्त जरूरत है। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। नमस्कार।